कितने का खरीदेंगे, किसको बेचेंगे, कहां से बायर फाइंड करें, कहां से सप्लायर मिलेंगे। एक्सपोर्ट करके फॉरेन करेंसी इंडिया में, भारत में लेके आते हैं, तो इसलिए गवर्नमेंट आपको कुछ इंसेंटिव्स और बेनिफिट्स आपको देती है। कहां करूं एक्सपोर्ट सर? वो टॉप फाइव कंट्री बताता हूं जहां सबसे ज्यादा cement इंडिया से जाता है। सारे डिटेल स्टडी आपके लिए लेके आए, कैसे पांच लाख रुपए कमाएंगे आप cement को एक्सपोर्ट करके भारत से।
क्वांटिटी उसमें सेम ही आता है। देखिए मैं बताता हूँ, इधर आइए, देखिए आप इसको अगर यहाँ देखेंगे मेरे सामने आइए, इधर यहाँ कैमरे से दिखाइए, ऊपर दिखाइए।
एक्चुअली फोर्टी फीट का कंटेनर, आइए मैं दिखाता हूँ इसको, आप पूरा डिटेल दिखाता हूँ। आइए आइए मेरे साथ में आइए इधर, ये देखिए। How to export cement from India, India cement कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कहां से खरीदेंगे, कितने का बेचेंगे, कितने का खरीदेंगे, किसको बेचेंगे, कहां से बायर फाइंड करें, कहां से सप्लायर मिलेंगे, सारे डिटेल स्टडी आपके लिए लेके आए, कैसे पांच लाख रुपए कमाएंगे आप cement को एक्सपोर्ट करके भारत से। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं बात करूं कि जब आप यहां से एक्सपोर्ट करते हैं तो एक्सपोर्ट करके फॉरेन करेंसी इंडिया में, भारत में लेके आते हैं, तो इसलिए गवर्नमेंट आपको कुछ इंसेंटिव्स और बेनिफिट्स आपको देती है। तो गवर्नमेंट के बेनिफिट्स में यहाँ पे सबसे पहले पायदान पे आता है डीबीके, ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। तो डीबीके आपको मिल रहा है सीधा सीधा one percent of your commercial invoice value, proforma invoice नहीं, कॉमर्शियल इनवॉइस जितना भी आपका दस लाख है, बारह लाख है, पंद्रह लाख है, पच्चीस लाख है, जितना भी कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू है उसका सीधा सीधा एक परसेंट आपको डीबीके मिलता है, ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि कस्टम द्वारा दिया जाता है आपको। आईईएस की बात करूं यानी इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम, तो वो तीन परसेंट का मिल रहा है अगर आप एमएससी में रजिस्टर्ड है, और एमएससी में रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको जीरो परसेंट मिल रहा है। अगर मैं आरओडीटीपी की बात करूं तो वो यहां पे एप्लीकेबल नहीं है। अगर मैं बात करूं कि किस तरीके से आप पांच लाख रुपए कमाएंगे cement को एक्सपोर्ट करके, तो बेसिकली उसमें जब आप खरीदते हैं इंडिया से, भारत से, हिंदुस्तान से, यहां से खरीदते हैं बल्क में, तो दो सौ नब्बे रुपए से तीन सौ बीस रुपए पर बैग आपको अच्छा से अच्छी क्वालिटी का अनब्रांडेड आपको मिल जाएगा। अब उसमें अपना ब्रांड करके आप बेचेंगे तो मैं मैक्सिमम प्राइस भी ले लेता है कि तीन सौ बीस रुपए पर बैग आपको मिल रहा है, और पांच हजार बैग आपने एक्सपोर्ट करने, पांच हजार बैग आपने खरीदे तो वो सोलह लाख रुपए का आपका शिपमेंट रेडी हो जाता है। और इसमें एक लाख रुपए हो जाते हैं आपके जो खर्चे होते हैं, छोटे मोटे खर्चे, जैसे लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, कस्टम क्लियरेंस का खर्चा, गुड्स इंश्योरेंस का खर्चा। सो ये जो छोटे मोटे खर्चे होते हैं वो हम एक लाख रुपए लिख लेते हैं इजी कैलकुलेशन के लिए। अब इसमें गवर्नमेंट का कुछ बेनिफिट्स भी मिलते हैं, जैसे आपको डीबीके मिल रहा है one percent. So total rupees में बात करूं सोलह हजार रुपए आपको गवर्नमेंट के बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो फिर मेरा फाइनल बाइंग प्राइस क्या हो जाएगा? आपका बाइंग प्राइस हो जाएगा सोलह लाख रुपए, सिक्सटीन लाख रुपीज प्लस एक लाख रुपए जो आपके खर्चे होने वाले, माइनस सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज, सोलह हजार रुपए जो आपको गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाले हैं, इज इक्वल्स टू हो जाएगा sixteen point eight four lakh rupees.
अभी एक्सपोर्ट कितने में हो रहा है, इसका एफओबी प्राइस क्या है, जो हमारी टेक्निकल टीम डाटा रिसर्च करती है, घंटों मेहनत करके कुछ रिसर्च लेके आती है आपके लिए। सो उनके लिए बेसिकली उन्होंने क्या डाटा रिसर्च किया, चार सौ पचास रुपए से लेके छह सौ रुपए पर बैग का रेट इसका चल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में बल्क में, जो एफओबी प्राइस है। सो हम साढ़े चार सौ रुपए भी लेके चलते कि तीन सौ बीस रुपए का खरीदा और आपने साढ़े चार सौ रुपए का इसको बेच दिया और पांच हजार पीस आपने बेचे तो वो आपका साढ़े बाईस लाख रुपए का शिपमेंट चला जाता है, एक्सपोर्ट हो जाता है। अब मेरा प्रॉफिट मार्जिन कितना हुआ सर? सो आपका प्रॉफिट मार्जिन हुआ यहाँ पे साढ़े बाईस लाख रुपए minus sixteen point eight four lakh rupees is equals to हो जाता है five point six six lakh rupees. यानी हर कोई एक एवरेज exporter भी पांच लाख रुपए आसानी से कमा सकता है cement export करके, और भारत बहुत अच्छे से एक्सपोर्ट कर रहा है। अब कहां करूं एक्सपोर्ट सर? वो टॉप फाइव कंट्री बताता हूं जहां सबसे ज्यादा cement india से जाता है। उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है बांग्लादेश, जो हमारी पास की कंट्री है। बांग्लादेश में india से स्टोन्स भी जाते हैं, कंस्ट्रक्शन मटेरियल भी जाता है, cement भी जाता है, cement भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल ही है। सो cement यहां से बहुत अच्छी क्वांटिटी में जाता है। कितना cement खरीद रहा है बांग्लादेश हमसे? 23,274 शिपमेंट लास्ट ईयर गए हैं cement के शिपमेंट्स एज पर वोलिया डाटा। नंबर दो पे आता है नेपाल, वो भी हमारे पास की कंट्री। नेपाल जितना भी इंपोर्ट करता है उसका 65% इंपोर्ट भारत से करता है। सो नेपाल में भी 19,308 शिपमेंट गए हैं लास्ट ईयर। श्रीलंका की बात करूं तो श्रीलंका ने भी भारत से 16,511 शिपमेंट खरीदे हैं। यूए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने भी 15,000 शिपमेंट खरीदे, यूएसए ने भी 11,000 शिपमेंट खरीदे हैं, अ, cement के भारत से। अगर आप एक्सपोर्ट करेंगे तो एचएस कोड भी लगेगा ना। सो एचएस कोड क्या है? ये 25 नंबर चैप्टर में आता है और सब चैप्टर इसका 23 है, तो एचएस कोड बन जाता है 25232910। इसको आप इजीली रिसर्च कर सकते हैं। अगर मैं एक्सपोर्ट के प्रोसेस की बात करूं तो वो एक्सपोर्ट का प्रोसेस सभी प्रोडक्ट के लिए सेम है कि पहले आपको प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, फिर आपको बायर फाइंड करना है। बायर फाइंड करने के लिए जो टोटल 15 मेथड्स आपको ट्रेनिंग में सिखाए जाते हैं वो सारे आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। बायर को वेरीफाई कैसे करना है, is there any party fraud, how to identify, वो जो ट्रिक्स आपको बता रखी वेरिफिकेशन की वो सारी आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। फिर बायर को आप कन्विंस कर लीजिए, why should I buy from you gentleman, आपसे मैं क्यों खरीदूं, क्या आपका यूएसपी, आपका प्राइस बहुत अच्छा, आपका क्वालिटी बहुत अच्छा है, ये सब जो आपकी यूएसपी रेडी कराई हुई ट्रेनिंग में वो सारे आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दीजिए। और cement ही एक ऐसा प्रोडक्ट है, इसमें आपको पैसा मिल जाता है एडवांस भी। सो जब आपको पैसा मिल जाए फिर उसका कर दीजिए बीआरसी, जो कि आजकल होता है ईबीआरसी, इलेक्ट्रॉनिक बैंक रियलाइजेशन सर्टिफिकेट, जो कि आजकल इसका एडवांस वर्जन भी आने लगा आईआरएमएस यानी इनवर्ट रेमिटेंस मैसेज। अगर मैं एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की बात करूं कि भाई इस प्रोडक्ट को भी प्रमोट करने के लिए कोई काउंसिल है क्या, बिल्कुल है। कैपेक्सिल वो काउंसिल है जिसका आरसीएमसी रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट मात्र दस हजार पांच सौ रुपए देके आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर मैं टॉप कंपटीटर कंट्रीज की बात करूं, यानी वो कौन कौन सी कंट्री जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे जापान आता है। जापान ने लास्ट ईयर two lakh seventy six thousand eight hundred eighty seven shipment export किए cement के।
नंबर दो पे जो पास की कंट्री है वियतनाम, वियतनाम ने भी दो लाख बासठ हजार शिपमेंट एक्सपोर्ट किए। चाइना ने दो लाख चौवन हजार शिपमेंट एक्सपोर्ट किए। भारत ने दो लाख दस हजार शिपमेंट एक्सपोर्ट किए। जर्मनी ने दो लाख शिपमेंट एक्सपोर्ट किए cement के लास्ट ईयर। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए। हर उस भारतीय को शेयर कीजिए जो कि cement में आना चाहता है, cement का बिजनेस करना चाहता है, लोकल में कर रहा है, इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और भारत का एक्सपोर्ट बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.
क्या आप सक्सेसफुल Exporter बनना चाहते हैं और एक एक्सपीरियंस्ड मेंटर को ढूंढ रहे हैं जो आपकी हेल्प करेगा आपका export import business start करने में step by step? Then you can join our practical training for export import. Training को ज्वाइन करने के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.rsglobalexport.in और you can call us on triple eight two three five seven zero five eight और nine zero one four five eight two five two three. What are you waiting for? Call now.